जैगुरी जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटे स्टूडियो के अपडेट्स मिलते रहें जैगुरी जी आज मैं आप सब के साथ जो ससंग शेयर करूँगा वो भारत बुशन बाटे अंकल जी का है और अंकल जी गुड़नाओं से है चलिए आज का ये एरान कर देने वाला ससंग हम अंकल जी की जुबानी से ही सुनते हैं जैसे अंकल जी ने ससंग हमारे साथ शेयर करा है वैसे आप सब के साथ इस ससंग के मादन से आज मैं साजा करूँगा इसलिए आप सभी संगत ससंग के हम तक बने रहना वो ससंग को बहुत द्यान से सुनना वो ससंग को बीच में ना छोड़े क्योंकि सच्चंग सुनने वाले कभी कल्यान होता है और सच्चंग करने वाले कभी और हो सकता है जो आप आज सच्चंग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं चलिए सच्चंग शुरू करते हैं जय गुरुजी हम गुरुजी के पास चार जन्मीरी 2003 को आए, मेरी पत्नी उशा 1998 से चिर्क खानिक नदले से पीडित थी और उसके ठक्ये बन गए थे, उसे कई अन्य स्वास्ते समंदी समस्य भी थी, उसमें से एक तो तुरंत समाप्त हो गई, उसकी खाने के ननी में नासूर था जो भुषे में गुल्मा भी था पर हमें इसका ग्यान नहीं था, एक दिन गुरुजी ने उसे बुलाया और कहा कि उसका स्वास्ते ठीक नहीं है, उसे घर पर विचराम करने क्या अवशकता है।uman गुरुजी ने उसे चल्रिया के लिए भी बेजा, आज भ़े बिलकुल स्वा अपने पास बुला कर उसे हमारे बैंक की राशी बता दी और हमें वहन निनलेने से प्रोग दिया। भावना को मिर्यादी जोर हो गया और एक सप्ता तक उच्तापमान भेने पर भी चिकच्सक उसे ठीक नहीं कर पा रहे थे। गुरुजी ने उसे पपीते और गन्य करस्मीनयों को भा जो चिकच्सक मना करते हैं पर उन्हें पीकर भे बिल्कुल ठीक हो गई। कलंतर में अनेग कठनाई होते हुए भी गुरुजी की दया से उसे दंत चिकच्सा पठे करब में परविश मिल गया। गुरुजी हमारे जीवन में आए उसके लिए हम दन्य है। जय गुरुजी शुकराना गुरुजी। जय ने हाथ क्योक्चार के लिए विंती करी। वहें एक दुरगटना में श्रतिगस्त हो गया था। शीत काल और कोई भी कारे करते हुए उसमें पीड़ा बहुत भड़ जाती थी। मुझे उनका आशिरवात प्राप्त हुआ और उन्होंने मुझे तामन लोटल आने को कहा। जब मैं वह लोटल लेकर उनके समुग बैठा हुआ था। मुझे अपने हाथ में तीरुपत रंगे बहने का भास हुआ। इस से उसमें तुरंत ही शक्ती आई और मैं उसे बीना पीड़ा के हिला सका। मुझे भगोत यातनाएं करने पड़ती हैं। अक्सर मेरी दुरगटनाएं हो जाती थी। परंतु गुरुजी के तर्शन होने के बाद मुझे शुरक्षा का नुभव रहा है। एक बार रात को अजमेर से जैपूर आते हुए मैकार की पिछली सीट पर बिशराम कर रहा था। अचानक मुझे किसी ने जिन जोड़ कर जगाया और मैंने चिला कर वहां चलक्षू कहा कि आगे माल पर ट्रक खड़ा हुआ है। उसने तुरंद प्रेक लगाई और धुरगटना होते होते बची। मुझे अवाज हुआ कि उस समय गुरुजी ने ही मुझे अध्यन निद्रा की अवस्ता से जगाया था। मुझे प्रतीत होता है कि गुरुजी ने मुझे आशिरवात के साथ साथ प्रसंता और शांती भी दी है। मैं कृत्यज हूँ कि अब गुरुजी ने मुझे प्रती दिन जलंदर में उनके मंदिर में आने की आग्या दी हुई है। जय गुरुजी शुकराना गुरुजी संगत जी अब हम गुरुगाहों से मीरा एव अनीर जोहर संगत जी का सस्टंग सुनेंगे जोहर परिवार नियोक में पांच वर्ष रहने के बाद भारल लोटा था उनकी वापसी के बाद अनेग बादाय आई घर लोटना इतना रोमांचक नहीं था जितनी उन्होंने आशा करी थी मीरा जोहर को ऐसे समय पर किसी सलाकार की ना होने का तैंत तुख था किन्तु यह सब अगस्त दो या छे में परिवर्थित हो गया कुछ समय से उनके पडोस में रहने वाले बाटय परिवार के सथ से जो उने के बाती बोविम भावन में वयवास में थे उनको मातर गुरुजी से सम्भोधित होने वाले व्यक्ति में से मिलने को बारबार कह रहे थे अनिल जोहर एसमाज में थेकी क्या गरे फिर एक शाम को उन्होंने गुरी जी के पास जाने का निश्य लिया भाट्य परिवार के साथ घर से निकलते हुए मीरा गौप ने आठ वर्षिये गड़वा बच्चों की चिंता थी क्योंकि वह उनको अकेली छोड़कर जा रहे थे भाट्य परिवार के कहने पर कि उन्हें चिंता करने की आवशक्ता नहीं है मीरा ने अपने पति को विश्वास बनाये रखने के लिए कहा मीरा के मदूमी रोग से भाट्य परिवार अनुबिस्थ था उन्होंने कहा था कि वहाँ पर चाय या लंगर घ्रैन ना करना मुर्खता होगी इस परकार मन में अनिशक्ता लेकर जोहर दमपंटी इंपारी स्टेट में गुरी जी की संगत में पोचे मीरा ने चाय पर शादोर फिर लंगर जिसमें लड़ू भी थे घ्रैन किया पवित्र भुजन के पश्चात उसके पेट में पीड़ा होने लेको उसने यह अगने एक घंटे तक सहा जब उनकी आके लेने का समय आया तो गुरी जी बोले आया करो एश करो एंपारे स्टेट के बाहर आकर बाटे परिवार ने उनको बताया कि वह अत्तेंत भागिशानी है गुरी जी ने उनके पहले दर्शन पर ही उनसे बात करी शिरिमती जोहर को यह बात रास नहीं आई वह अपने पेट में और एपीड़ा के बारे में सोच रही थी उससे कम मुक्ती मिले कि वह राद बर सो नहीं सकी और उसके मन में यही विचार गुमते रहे कि क्या वास्तों में वह किसी अती विशिष्ट स्थान पर गए थे प्रात उठकर जब उसने अपने मदो की मातरा का प्रिक्षन किया तो एकेवल सो था वह आश्त्रे चकित होकर यह सोच रही थी कि ऐसा नहीं हो सकता घर पर तो एक रोटे भी खाने के बाद उसका मदो स्थर उपर चला जाता था मीरा हर दर्शन के पश्टात अपने मदो की यातरा का प्रिक्षन करती रही हर बार उसका स्थर दी चही रहता उसके सात्रे रायंड का स्थर भी 700 से घट कर 120 की समान्ने मातरा पर आ गया था अत्यांत उसने अपने और गुरी जी के परिक्षन बंद कर दिये उससे विश्वास हो गया कि गुरी जी के आश्रवाद ही उसको रोग उट कर सकेंगे उसे लगा कि उसका रक्त भी स्वच और शुद हो रहा है किन्तो एह अभास ही नहीं तत्य भी था पार्य उसके रक्त परिक्षन करने में कठनाईयां आती थी एक तो सही नस का पता नहीं डलता था और फिर उसमें से निकलता हुआ रक्त पदूशर्थ और भाड़ा होता था किन्तो अब गुरुजी के पास जाने के पश्चाथ सुई पहले ही प्रयास में नस में जाने लगी और रक्त एकदम भार आने लगा दिल्चस्पी की बात यह है कि भाड़े परिवार को जोर परिवार के अस्वस्थ होने का पता नहीं था अनिल जोर को भी सदा नजला रहता था वह वातनुकुल्ट कमरे में नहीं बैट पाते थे गुरुजी के पास दो तीन माज जाने के बाद उन्होंने अचानक अभास हुआ कि उनका यह रोग तो समाप्त हो चुका है मैं अपनी पतनी के रोक के बारे में इतने चिंतिर रहते थे कि अन्या बाते मैं भूल जाते थे जन्री दोजा साथ में जोर और कुछ अन्या परिवार जिम कॉर्वेट राष्ट्रे वन उधान में गूमने के लिए गए सब दो जीपों में चड़कर वन के चक्कर कारते रहे किन्तु कोई जंगली पशु दिखाए नहीं दिये बच्चे कह रहे थे कि उन्होंने गुडगाग के शेहरी वातवर में कहीं अधिक पशु देखी हैं ठक कर वह अपने अवास स्थान पर आ गए और सुरक्षा करमचारियों के पास रुके उसने बताया कि वह अत्यंत भाविशानी है कि उन्होंने कुछ नहीं देखा उनकी गाड़ी के टायर में एक लंबी कील वुशने के कारण वह बिल्कुल चप्टा हो गया था तीन घंटे वन के उबड़ खावड मारगों पर ना तो उन्हें इसका पता चला ना ही उनकी आत्रा में कोई रुकावड गुरुज ने जोर परिवार की अंदेखी विब्दा से रक्षा गरी थी जोर योगल को गुरुजी के पाजाते कोई कुछ समय बीद गया था जब मीरा को एसास हुआ कि गुरुजी उसे मिसेज मीरा कहकर संबोदित करते हैं जबकि अन्यम हिलाओ को वह आंटे के अगर पुखारते हैं यह बेदभाव देखकर मीरा ने एक दिन रशन होल के बाद पती को कहा कि ऐसा प्रतीत होता है कि गुरुजी उससे प्रेम नहीं करते हैं और वह उनके प्रियों की सुची में नहीं हैं। समस्चांग खाए दूर करती थी। उसे सपष्ठ हुआ कि गुरुजी के संबंध शब्दों पर निर्बन नहीं होते। वह तो अब प्रकट प्रेम से बंदे रहते हैं। गुरुजी की बहुतीक उपस्तिती की भियवशक्ता नहीं है। वह तो सवतनत्र हैं। वह दादा ह और कोई अपेक्षा नहीं रखते हैं। इश्वर होते हुए उनका स्रित्य असीमित हैं। वह के वलप्रेम और आस्था की आशा करते हैं। उनकी आश्रिवाद सबके लिए हैं। उनकी स्वयम विद्वानता का प्रत्यक्स प्रमान तम मिला जब जोहर परिवार को अपने गुडबाओं इवास पर उनका ससंग अयोजित करने का गौर प्राप्त हुआ। मीरा के अपने शब्दों में हमने इस बड़े समारों का अयोजन अपने घर के नीचे तैखाने में किया था। एक दिन पहले अती उच्छा से उसका प्रभंद करते हुए। मैंने अपने पत से साथ बजे का था। उच्छ अन्याई चार पच्चिस पर ही पोज गए। संगत के आते ही गुरुजी की सुंगंद पूरे घर में फैल गए। हमती अनन्दित हुए पर यह तो चुरुआत थी। गुरुजी नो समारों को यादगर बनाने के लिए कुछ और भी सोचा हु में उनका एक बहुत बड़ा चित्र लगाया गया था। जैसे ही हम उसके दर्शन के लिए उसके पास गए उनके मस्टक पर एक तिरशूल दिखाई दिया। तिरशूल त्रियायामी था और चमक राग था। हम सदबंद रह गए। प्रमात्मा की उपस्तिती से हमें उनका आशिरवात पराप्त हुआ था। संगत के सदस्य आने लगे। गुरुजी की आरती हुई सबने ससंग में प्रेम से भाग दिया। लंगर के उपरांद भक्त जानने लगे। देर शाम को जब कुछ ही लोग बचे थे हमने एक और अचमबा देखा। निवास के भूमी तल गुरुजी के एक अन्य चित्तरपत येकति मनोरंग शिवनिंग उब्रा ये एक अन्य अविस्मरन्य पल्था। है भगवान है गुरुजी हम पर सदा अपनी किरपा बनाये रखिए और सदा सुम्मार्ग दिखाईए। जय गुरुजी शुकराना गुरुज। संगत जी आ भगवान विश्न द्वारा की गई अपनी स्तूति सुनकर किल्याने मियें शिव भहुत प्रसन हुए और देवी उमासईद वहां प्रकट हो गए। भगवान शिव के पाज मुख थे और हर मुख में तीन तीन नेत्र थे। वस्तक में चंदर्मा, शिर पर जटा तथा संप भीत करने वाला और परम आनंद मियें था। महादेव जी के साथ भगवती उमा ने वियप हमें दर्शन दिये। उनको देखकर मैंने और विश्नु जी ने वोन उनकी स्थूति करनी शुरू कर दी। तब पापोगर नाश करने वाले तो था अपने भगतों बर सदा किर्प का दिरिष्टी रखने वाले महेश्वन ने मुझे और भगवान विश्नु को शाज से वेद का उपदेश दिया। ततप शात उन्होंने हमें गुप्त ग्यान परदान किया। वेद का ग्यान पराप्त कर किर्तात हुए विश्नु जी और मैंने भगवान शिय और देवी के सामने अपने दोनों हाथ जोड़ कर यमश्कार किया। ततथा पराप्तना कि विश्नु जी ने पूछा है देव आप किस परकार पसंद होते हैं ततथा किस परकार आपकी पूजा ध्यान करना चाहिए। किर्पा कर हमें इसके बारे में बताएं ततथा सदू पंदेश देक दन्य करें। ब्रह्मा जी कहते हैं आरद इस परकार शिरी हरी की यह बात सुनकर अत्यंत प्रसन हुए। किर्पय निदान शीव ने प्रति पूर्वक यह बात शिरी शीव बोले मैं तुम दोनों की भक्ति से बहुत प्रसन हूँ। मेरे शीरोप का पूजन है चिंतन करना तुम दोनों महा बली हो, मेरे दाई बाए अंगों से तुम प्रकट हुए हो। लोक पिता प्रहमा मेरे दाईने प्राग से और पालरहार विशनु मेरे माई प्राग से प्रकट हुए हो। मैं तुम पर बली बाति प्रसन हूँ। और तुम्हें मुन्वानचित फल देता तुम दोनों की भक्ती श्रिड हो मेरी आज्या का पालन करते हुए ब्रमा जी आजगत की रचना करें तथा भगत विष्णु जी आप इस जगत का पालन करें भगवान विष्णु बोले प्रभू यदि आपकी हिड़ते में हमारी भक्ती से रित्य उत्पन हुई है और आप हम पर प्रसन होकर हमें वर देना चाते हैं तो हम यही वर मांगते हैं कि हमारे हिड़ते में सदेव आपकी अन्यययव अभिचल भक्ती बनी रहे हैं ब्रहमा जी बोले नारद विश्णु जी की यह बात सुनकर अगवान शंकर प्रसन हुए तब हमने दोनों हाद जोड़ कर उने पर नाम किया शिवजी जी कहते हैं मैं स्रिष्टी पालन और स्यकार का करतात हूँ मेरा सुरूप संगुन और निर्वुन है मैं ही सज्चनन्द निर्वरकार प्रंब्रम और प्रमात्मा हूँ स्रिष्टी की रजना रक्षा और ट्लेरू गुणों के कारण मैं ही ब्रह्मा विष्णु और रोद्र नाम तारग कर तीनों रूपों में वी भक्त हुआ हूँ मैं भक्त वच्सल हूँ और वक्तों की ब्राधना को सदेय पूरी करता हूँ मेरे इसी अंश से रूद्र की उत्पत्ति हूँ नी पूजा की विधी विदान की डिष्टी से हमसे कोई उत्तर नहीं होगा विष्णु ब्रह्मा और रूद्र तीनों एव रूप हूँगे इनमें बेद नहीं है इनमें जो बेद मानेगा वैगो नर्खो भोगेगा मेरा शिव रूख सनातन है तथा सभी का मूल भूक्त रूप है यह सत्य ग्यान एव अनन्त ब्रह्मा है ऐसा जानका मेरे एथार्थ सुरूप का दर्शन करना चाहिए मैं स्वव्म ब्रह्मा जी की प्रक्रिति से प्रकट हूँगा ब्रह्मा जी आप स्रिष्टी के निर्मात बनो शिरी हरी विष्णू इसका पालन करे तथा मेरे अंच से प्रकट होने वाले रूद प्रले करने वाले हैं उमा नाम से विख्यात परमे शरी प्रकरती देवी हैं इनी की शक्ति भूता वाग देवी सरस्वती ब्रह्मा जी की अ तिन नाम से जोती सिरी शक्ति उत्पन होगी वे मेरे अशबूत रूद्र देव को प्राप्त होगी। करया सिद के लिए वे जोती रूप में प्रकट होगी। उनका कार्य शृष्ठी पालन और सहकार का सप्पादन है। तिन नाम से जोती सिरी शक्ति उत्पन होगी। पालन करो। ऐसा करने से तुम तीनों लोकों में पूजने हो जाओगे। संगत जी करके ससंग में आपको शिरी रूदर सीता का तस्वां दाय हम पढ़कर सुनाएंगे। जैगुरु जी शुकराना गुरु जी। संगत जी अगर आपको आज का ससंग अच्छा लगा हो तो अब इस ससंग को और संगत के साथ जरूर साजा करें। जिससे वो भी महराज का दिवे आशिरवात पराप्त कर सके। जैगुरु जी।